क्या आप हर दिवाली पर एक जैसी बेसन की सेव खा के बोर हो चुके हो? तो मैं आज आपके लिए लेके आई हूँ दिवाली स्पेशल बहुत ही क्रिस्पी, क्रंची और चटपटी ऐसी पानीपुरी फ्लेवर वाली सेव की रेसिपी। आज से पहले आपने ना ही बनाई होगी और ना ही खाई होगी। न्यू रेसिपी है और यूनिक है, आप सबको बहुत ही पसंद आएगी। Hello everyone, welcome to my channel. मैं हूँ निधि। ये रेसिपी बनाने में बहुत ही आसान है और बहुत ही कम समय में बनके तैयार भी हो जाती है और इसके सारे इंग्रेडिएंट हमें घर में से ही मिल जाते हैं। रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे मेरी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी। सबसे पहले हम यहाँ पे दो कच्चे केले लेंगे। दो कच्चे केले को मैंने बॉईल करके तैयार किया है और इसे मैंने पूरी तरह से ठंडा किया है और ठंडा हो जाने के बाद ही हमें यहाँ पे चीज़ को ग्रेट करने वाला ग्रेटर लेना है और इसकी मदद से हमें यहाँ पे दोनों कच्चे केले को ग्रेट कर देना है। यहाँ पे हमें कच्चे केले को ग्रेट करने के लिए एकदम बारीक वाला ही ग्रेटर का यूज़ करना है, इसीलिए यहाँ पे हमें चीज़ वाला ग्रेटर ही लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि मैंने दोनों कच्चे केले को बहुत ही अच्छे से ग्रेट करके तैयार कर लिया है। अभी हम धनिया पुदीने की चटनी को बनाएंगे, इसीलिए मैंने यहाँ पे चटनी का जार लिया है और इसके अंदर डालेंगे हम फ्रेश पुदीने के पत्ते को। यहाँ पे मैंने पुदीने के पत्ते को धो के साफ़ करके लिया है। अभी हम इसके अंदर डालेंगे धनिया पत्ती को, इसे भी मैंने पानी से धो लिया है। जितना हमने यहाँ पे पुदीना लिया है इतना ही हमें यहाँ पे धनिया पत्ती को लेना है। अभी हम इसके अंदर डालेंगे हरी मिर्चियों को। आप जितना तीखा पसंद करते हो इसके हिसाब से आप यहाँ पर ले सकते हो। अभी मैं इसके अंदर आधा नींबू का जूस डालूंगी। ये नींबू का जूस डालना इसके अंदर बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप इसके अंदर नींबू का जूस नहीं डालोगे तो आपकी चटनी काली पड़ जाएगी। अभी यहाँ पे मैंने आधा नींबू का जूस इसके अंदर डाल दिया है। अभी हम इसके अंदर थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसकी चटनी तैयार करेंगे। यहाँ पे हमारी धनिया पुदीने की चटनी बनके तैयार हो चुकी है। अभी हम इसे साइड में रखेंगे और जो कच्चे केले को हमने ग्रेट करके लिया था इसे ले लेते हैं और इसके अंदर डालेंगे हम पानीपुरी मसाला। पानीपुरी मसाला मार्केट में बहुत ही इजीली अवेलेबल होता है, तो आप वो भी ले सकते हो। अगर आपके पास नहीं है, घर पर बनाना चाहते हो तो इसकी रेसिपी मैं आपको लास्ट में दिखाऊंगी। मैंने ये पानीपुरी मसाला घर का ही बनाया हुआ यूज़ किया है। अभी मैं इसके अंदर डालूंगी वन टेबलस्पून जितना काला नमक। काला नमक को कई लोग संचर पाउडर भी बोलते हैं। इसके अंदर हमें सादा नमक को नहीं डालना है, पूरा काला नमक का ही यूज़ करना है। अभी हम इसके अंदर डालेंगे ग्रीन चटनी को, जो हमने यहाँ पे तैयार किया है।
अभी हम इसके अंदर बेसन को डालेंगे। बेसन यहाँ पे मैंने 200 ग्राम लिया है और चार टेबलस्पून जितना हम यहाँ पे चावल का आटा डालेंगे। दो से तीन टेबलस्पून जितना अभी हम इसके ऊपर ऑयल को डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ज़रूरत पड़ी तो हम बाद में भी बेसन का यूज़ करेंगे। हमें इसके अंदर पानी को नहीं डालना है क्योंकि हमने जो चटनी तैयार की है वो चटनी में से ही यहाँ पे हमारा आटा बनके तैयार हो जाएगा। सेव बनाने के लिए यहाँ पे हमारा आटा बनके तैयार हो चुका है। आटे की कंसिस्टेंसी इस तरह से होनी चाहिए, न ज़्यादा लूज़ न ज़्यादा टाइट, इस तरह से होनी चाहिए। अभी हम ये आटे को साइड में रख देते हैं और सेव बनाने के लिए सांचा ले लेते हैं। सांचे के अंदर सेव बनाने के लिए इस तरह की तीन ब्लेड है। ये बड़ी साइज़ वाली है और इससे थोड़ी छोटी है और इससे भी ये छोटी है। तो हमें यहाँ पे बहुत बड़ी और छोटी साइज़ वाली नहीं लेनी है। मीडियम साइज़ वाली जो सेव बनाने के लिए ब्लेड है वो ब्लेड को हम इस तरह से रखेंगे इसके अंदर। और अभी हम सांचे को ऑयल से ग्रीस कर देंगे। यहाँ पे हमने सांचे को ऑयल से ग्रीस करके तैयार कर लिया है। अभी हम इसके अंदर ये आटे को डालेंगे और पूरा सांचा भर लेंगे। अभी हम सांचे को बंद कर देंगे और ऑयल को भी मैंने साइड में गरम करने के लिए रख दिया है। ऑयल भी यहाँ पे हमारा गरम हो चुका है। ऑयल को भी मैंने हाई फ्लेम पे ही गरम किया है। ऑयल के अंदर हम थोड़ा सा आटा डाल के ऑयल का टेम्परेचर चेक करेंगे। यहाँ पे हमारा ऑयल का टेम्परेचर एकदम परफेक्ट है। तो अभी हम ऑयल के अंदर सांचे को इस तरह से गोल गोल घुमाते जाएंगे और सेव को बनाएंगे। अभी हम सांचे को रिवर्स में घुमाएंगे जिससे मशीन में से आटा आना बंद हो जाएगा। गैस की फ्लेम को हमें हाई ही रखना है और हाई फ्लेम पे सेव को फ्राई करना है। आप लो फ्लेम पे इसे फ्राई करोगे तो सेव का कलर चेंज हो जाता है, तो आपको हाई फ्लेम पे ही इसे फ्राई करना है। एक बैच को फ्राई होने में एक से डेढ़ मिनट लगती है क्योंकि हमने इसके अंदर कच्चा केला भी डाला है और चावल का आटा भी डाला है, इसीलिए इसे थोड़ा समय लगता है फ्राई होने में। यहाँ पे हमारी सेव फ्राई होके तैयार है, तो अभी हम इसे ऑयल में से बाहर निकाल देंगे। इसी तरह से हम दूसरा बैच भी फ्राई करेंगे। ये सेव बनाने में बहुत ही आसान है और बहुत ही झटपट बन के तैयार हो जाती है और इसका टेस्ट तो लाजवाब है। आपने इसे एक बार बना के खा लिया तो आप बार-बार यही सेव बनाना पसंद करोगे, इतनी टेस्टी लगती है।
सेव को हम उलटते पुलटते जाएंगे और दोनों तरफ से हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। यहाँ पे मेरा दूसरा बैच भी फ्राई होके तैयार हो चुका है, तो अभी हम इसे ऑयल में से बाहर निकाल देंगे। इसी तरह से हम सभी सेव को फ्राई करके तैयार कर लेते हैं। अभी मैं आपको दिखाती हूँ कि पानी पूरी का मसाला घर पर कैसे तैयार करते हैं। वन टेबलस्पून जितना हम डालेंगे काली मिर्च को, वन टेबलस्पून जितना हम काला नमक को डालेंगे और वन टेबलस्पून जितना हम यहाँ पे भुना हुआ जीरा पाउडर डालेंगे और वन टेबलस्पून जितना हम यहाँ पे डालेंगे आमचूर पाउडर को। यहाँ पे हमारा पानी पूरी का मसाला बनके तैयार हो चुका है। सेव का आटा जब भी हम तैयार कर रहे थे तभी यही मसाले को मैंने यूज़ किया था। यहाँ पे हमने सेव के सभी बैच को फ्राई करके तैयार कर लिया है। तो अभी हम इसके ऊपर एकदम चटपटा मसाला छिड़केंगे। इसके लिए यहाँ पे मैंने लिया है काला नमक को। वन टेबलस्पून जितना हम यहाँ पे लेंगे और वन टेबलस्पून जितना हम यहाँ पे काली मिर्च को लेंगे।
वन टेबलस्पून जितना आमचूर पाउडर को डालेंगे।
ये सेव के अंदर हमें सादा वाला नमक का यूज़ नहीं करना है, इसीलिए हमने यहाँ पे काला नमक का ही सभी जगह पे यूज़ किया है। अभी हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और ये मसाले को हम इसके ऊपर स्प्रिंकल करेंगे। यहाँ पे मैं आपको सेव को तोड़ के भी दिखाती हूँ। बहुत ही क्रिस्पी, क्रंची और चटपटी यहाँ पे हमारी सेव बनके तैयार हुई है। ये खाने में बहुत ही सॉफ्ट भी लगती है। आप इसे एयर टाइट कंटेनर में भर के महीनों तक स्टोर करके रख सकते हो। यहाँ पे हमारी सुपर टेस्टी Pani Puri Flavour वाली सेव बनके तैयार हो चुकी है। आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइएगा। रेसिपी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और मेरी चैनल को अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्या सोच रहे हो, फटाफट से मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जिससे आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी। और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी फ्री है। तो मैं निधि आपको फिर मिलूंगी एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय एंड हैप्पी कुकिंग।